हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Masale Ka Swad में। आज हम बनाएंगे काले चने से खसिया chana ki recipe, जो कि बहुत ही मसालेदार और चटपटी होती है। इसे हम स्टोर करके 10-15 दिन तक रख सकते हैं एयर टाइट डब्बे में। ये बहुत ही क्रिस्पी होती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। खसिया बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा कप चना लिया है। उसे एक छन्नी में डालेंगे, उसे हल्का सा धो देंगे पानी से। उसे भिगा करके नहीं रखना है, चने फूल जाएंगे तो खसिया अच्छी नहीं बनेगी, इसलिए चने को फुलाना नहीं है, बस हल्का सा धो लेना है। चने को अच्छी तरह से धो लिया है तो अब इसे साइड में रख देंगे और खसिया बनाने के लिए मसाला पीस लेंगे। तो यहाँ मसाला के लिए हमने लिया है छः कलियाँ लहसुन की, दो हरी मिर्च। हमारा मिर्च तीखा है तो हमने दो मिर्च का इस्तेमाल किया है। आप तीखा अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं। एक छोटी चम्मच जीरा, बीस बाईस काली मिर्च लिया है, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा पानी डाल करके इसे पीस लेंगे। मसाला हमारा रेडी हो चुका है। तो यहाँ हमने एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया है और उसमें डालेंगे धुले हुए चने और इसे लगातार चलाते हुए भुनेंगे। धीरे धीरे इसके पानी सूख जाएंगे। उसके बाद भी चने को कड़कड़ होने तक हमें भूनना है। यहाँ आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, चने का कलर चेंज हो गया है और चना एकदम क्रिस्पी हो गया है, कुड़कुड़ कर रहा है। तो अब हम उसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक taste के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा तेल। सरसों का तेल डाल रही हूँ मैं, तो सिर्फ थोड़ा सा तेल ही डालना है हमें, एक चम्मच लगभग, छोटा चम्मच। ये खसिया चना भी बिहार की फेमस है फ्रेंड्स। बिहार में सिर्फ लिट्टी चोखा फेमस नहीं है, बिहार में बहुत कुछ फेमस है, तो आप इसे भी ज़रूर ट्राई करें। बारिश के मौसम में इसे बना करके एयर टाइट कंटेनर में रख दें तो आप इसे 10 से 15 दिन तक खा सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी होती है, बहुत ही tasty लगती है, एकदम चटकारेदार लगती है। तो नमक तेल डालने के बाद हमने इसे अच्छे से मिला लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे पिसे हुए मसाले। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे और मसाले को चलाते हुए अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि मसाले में से सौंधी सौंधी सी खुशबू ना आने लगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स, मेरा आप सभी से निवेदन है, अगर आज की रेसिपी आप सबको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और जो हमारे चैनल पर नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बगल में बेल आइकन है, उसे भी प्रेस कर दें, इससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। और अगर आप लोग को वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें और कमेंट्स करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
तो यहाँ पर मसाले से सौंधी सौंधी सी खुशबू आने लगी है। मसाला अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है और चना एकदम क्रिस्पी हो चुका है। तो यहाँ पर अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ। तो बन के तैयार है बहुत ही चटकारेदार एकदम क्रिस्पी चना का खसिया। तो आप इसे एक एयर टाइट डब्बे में भर करके 10-15 दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। ये क्रिस्पी ही बनी रहती है और बहुत ही चटकारेदार लगती है खाने में। तो आप भी बनाइए, खाइए और अपने पूरे परिवार को खिलाइए और अपना अनुभव हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए।